हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल perfect knowledge में। देखिए, जितने चैप्टर मैंने भौतिक विज्ञान के पढ़ा दिए थे, उससे आगे के जो चैप्टर हैं उसमें ज़्यादा सिलेबस नहीं उठता है, ठीक है। कुछ पॉइंट उठेंगे जो महत्वपूर्ण है, वो मैं आपको आपके मॉडल में बता रहा हूँ, ठीक है। चाहे वो आपके पास कोई सा ही मॉडल हो, आप वहां से वो तैयार कर लीजिए, ठीक है। पढ़ के जाना है क्योंकि अगली चीज़ आपको तैयार करने वाली नहीं है, आपको बस पढ़ने वाली चीज़ है, ठीक है। पढ़ के जाएंगे आपका हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए, चैप्टर नंबर जो चौदह है वो ऊर्जा के स्रोत है। ऊर्जा के स्रोत यानी कि ऊर्जा आपको कहाँ कहाँ से मिलती है, ठीक है, वो है। तो देखिए, उसके जो मुख्य बिंदु में भी मैं आपको बता दूंगा और आगे भी बता दूंगा, ठीक है। तो आपको इसमें जो पढ़ना है इस चैप्टर में, वो दो टॉपिक मोस्टली पढ़ने हैं, नाभिकीय ऊर्जा, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन, और नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत और अनवीनीकरण ऊर्जा स्रोत। ये आपको बस पढ़ के देखना कि हो क्या रहा है इसमें, ठीक है, आपको याद हो जाएगा। जैसे कि नाभिकीय विखंडन है, बिल्कुल आसान है कि यह एक, यह ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी भारी परमाणु के नाभिक को निम्न ऊर्जा न्यूट्रॉन से बमबारी कराकर हल्के नाभिकों में तोड़ा जा सकता है। इस अभिक्रिया में विशाल मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। यूरेनियम 235 को तोड़ रहे हैं छोटे छोटे क्या गिर के, परमाणु गिर के, तो ये टूट जाएगा बोरियम और, ठीक है, इसमें तो आप अच्छे से बस इसकी परिभाषा पढ़ लेंगे, आपका हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ये टॉपिक आपको पढ़ना है इस चैप्टर में, ठीक है, समझ में आई। चलिए नेक्स्ट जो टॉपिक पढ़ना है आपको, ये पढ़ना है आपको ये वाला, ठीक है। चलिए देखिए, आपको ये कभी कभी पूछ लिया था परिभाषा एलपीजी की और सीएनजी की पूरे नाम, ठीक है, ये आप पढ़ लेंगे। वैसे अति लघु तो सारे ही अच्छे हैं, अब बिल्कुल आसान है तो आप सारे पढ़ लेंगे, लेकिन मोस्टली ये जरूर पढ़ लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताता हूँ मैं इसमें क्या पढ़ना है आपको। चलिए नेक्स्ट आपको पढ़ना है इसमें, चलिए तो नेक्स्ट आपको पढ़ना है ये क्या पढ़ना है ना, नेक्स्ट आपको ये चौदहवां क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा क्या है, इससे क्या हानि है। तो आपको ये क्वेश्चन पढ़ के जाना है ऑलरेडी बस। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है आपको, लॉन्ग क्वेश्चन। देखिए, बॉक्स नुमा सोलर कुकर का सिद्धांत। तो बॉक्स, बॉक्स नुमा सोलर कुकर क्या होता है वो सब कुछ इसमें दिया है। मेन चीज चित्र है, जहां चित्र आ जाए तो चित्र को वरीयता दीजिए, चित्र को महत्वपूर्णता दीजिए। चित्र आप बनाना सीख लीजिए, इसके नाम सीख लीजिए, कांच का ढक्कन है, ये क्या है, सब कुछ, ठीक है। और इसके फिर इसमें याद रखिए ये होता क्या है। देखिए, यह एक ऐसी युक्ति है जिसमें सौर ऊर्जा का उपयोग करके भोजन को पकाया जाता है। सौर ऊर्जा मतलब सूर्य की ऊर्जा के द्वारा क्या करा जाता है, भोजन पकाया जाता है, इसलिए इसे सौर चूल्हा भी कहते हैं। चित्र में बॉक्स नुमा और कुकर को प्रदर्शित किया गया है ये वाला, ठीक है। इसे सारों को अच्छे से पढ़ लेंगे, ऑलरेडी पढ़ना है आपको, मैं ये नहीं कह रहा आपको रट्टा मारना, चित्र ध्यान से बनाना सीख लीजिए, पढ़ लीजिए, ठीक है। कार्य विधि इसकी सब कुछ पढ़ लेंगे।
चलिए, एक ये जो पीछे भी आया था, देखिए, नाभिक के संलयन, नाभिक के विखंडन, यहाँ भी समझाया इन्होंने, ठीक है। आप चाहे तो यहाँ से कर लीजिए, चाहे वहाँ से कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो इस चैप्टर में आपको बस यही पढ़ना है, फालतू मत पढ़िए, टाइम कम है हमारे पास, ठीक है। चलिए, नेक्स्ट चैप्टर का नाम आता है मेरा क्या, पर्या, हमारा पर्यावरण। पर्यावरण से सब बाकी है, पर्यावरण क्या होता है, ठीक है। तो इसमें क्या पढ़ना है वो देख लीजिए। चलिए, इसमें आपको बहुविकल्प तो सारे ही पढ़ लेंगे, लगभग कमी है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, पर्यावरण से संबंधित वेरी इंपॉर्टेंट है, जल प्रदूषण के चार विभिन्न कारणों का, कारकों का वर्णन कीजिए। तो जल प्रदूषण कैसे हो रहा है, देखो आपको पता है घरेलू अपमार्जक यानी कि घरेलू जो आप घर में कपड़े, बर्तन एवं फर्श साफ करने में प्रयुक्त किए जाने वाले पदार्थों को घरेलू अपमार्जक कहते हैं। ये अवशिष्ट पदार्थों के साथ में निष्कासित होते हैं जो नदी या तालाब में पहुँच जाते हैं। आपने देखा होगा, आप जो कपड़े धोते हैं, घर की सफाई करते हैं, जो गंदगी वो कहाँ जाती है, नदी या नाले के माध्यम से कहाँ पहुँचती है, हमारे नदियों में पहुँचती है, ठीक है। सॉरी, कैसे नालियों के माध्यम से नदियों में पहुँच जाती है, तालाब में पहुँच जाती है, ठीक है। इस तरीके से इसके पॉइंट आपको ये इसके पॉइंट याद कर लेंगे, ठीक है। बस आपको बना के लिखना है ऑलरेडी, और हम सबको पता है कि जल प्रदूषण कैसे हो रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो आपको इसमें पढ़ना है वो पढ़ना है ये वाला लॉन्ग क्वेश्चन, पढ़ के देखना है, ठीक है। पढ़ के कि खाद्य श्रृंखला से आप क्या समझते हैं, खाद्य श्रृंखला जो हम खा रहे हैं, ठीक है। देखिए ऐसे भी आ जाए, खाद्य श्रृंखला पर टिप्पणी लिखिए, या खाद्य श्रृंखला से क्या समझते हैं, खाद्य श्रृंखला तथा खाद्य जाल में क्या अंतर है, उचित उदाहरणों की सहायता से समझाइए। तो देखिए खाद मतलब जो खा रहे हैं, तो देखिए इस तरीके से आपको स्ट्रक्चर बनाने के हरे पौधे, हरे पौधे को कीट खाता है, कीट को मेंढक, मेंढक को बाज, इस तरीके से ये सारी श्रृंखला चल रही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप यहाँ से पढ़ लेंगे मॉडल से। और ये स्ट्रक्चर है कि देखिए घास को खाता है, ये इस तरीके से स्ट्रक्चर है कि देखिए किस तरीके से कि बाज को, बाज क्या खाता है, मेंढक, और ये पक्षी, खरगोश, सांप ये खाता है, ठीक है। और चूहे को भी खा लेता है। और चूहा क्या खाता है, घास, कीट क्या खाते हैं, घास, पक्षी क्या खाते हैं, घास, खरगोश क्या खाते हैं, घास। तो इस तरीके से ये स्ट्रक्चर है कि कौन क्या चीज खाता है, ठीक है। और इसमें अंतर ये रहे, ठीक है। आप जो आपको आसान लगे वो इजी लगे वो आप याद कर लेंगे कोई सा भी, ठीक है। तो इस चैप्टर में आपको ऑलरेडी इतना ही पढ़ना है, फालतू पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एक बार पढ़कर इस चैप्टर को मैंने नोट्स में नहीं बनाया, क्यों नहीं बनाया, इसका कारण है क्योंकि इनसे थ्योरिकल है, बच्चा बना के लिखता है, कभी रट्टा मार कर नहीं लिखा जा सकता, बना के लिखना होता है, ठीक है। तो बना के आप लिख देंगे अच्छे से, आपका राइट जाएगा। चलिए नेक्स्ट चैप्टर देखते हैं, उसमें देखेंगे क्या पढ़ना है, प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन, यानी प्राकृतिक संसाधन यानी जो प्रकृति ने हमें दिए हैं उनका हम अच्छे से प्रयोग कैसे करें, जैसे कि जल है, है ना, भूमि है या पेड़ पौधे हैं, प्रकृति से मिल रहे हैं, तो हम उनका अच्छे से प्रयोग कैसे करें, वो इस चैप्टर में होगा, ठीक है।
चलिए, इसमें आपको क्या पढ़ना है, देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है इसमें गंगा सफ़ाई योजना का वर्णन, कि गंगा सफ़ाई का योजना यानी गंगा की सफ़ाई कैसे करनी चाहिए, क्या है, सब कुछ इन्होंने यहाँ पर लिख रखा है। आप पढ़ लीजिए, एक बार पढ़ के बन जाएगा, आप बना बना के लिख के आना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक संसाधन से क्या समझते हैं, यानी कि प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं, मानव समाज को होने वाले इससे लाभ का संक्षिप्त उदाहरण सहित वर्णन कीजिए, यानी कि मनुष्य को क्या लाभ है इससे, ठीक है, ये आपको इस चैप्टर में पढ़ना है। चलिए नेक्स्ट जो पढ़ना है आपको इस चैप्टर में, देखिए ये पढ़ना है जल संग्रहण क्या है, जल का संग्रहण क्या है, इसको किस प्रकार से उपयोग में लाकर मनुष्य, जंतुओं एवं वनस्पतियों को लाभ पहुँचा सकते हैं। जल संग्रहण यानी कि जल को हम कैसे बचा सकते हैं, उसको संरक्षण कैसे कर सकते हैं, पानी को कैसे हम खराब होने से बचा सकते हैं ताकि भविष्य हमें काम दे। इस चीज के बारे में इसमें लिखा पड़ा है, आप आसानी से पढ़ लीजिए, बिल्कुल बना बना के लिखना होता है, मैंने शुरू में ही बताया है, ठीक है। इसमें एक दो क्वेश्चन और हैं, देखिए जल संरक्षण यहाँ भी आ गया, जल संरक्षण से क्या, जल संरक्षण क्या है विस्तार में समझाइए। तो आपको पता है कि जल पृथ्वी पर कितना जल है, कितना हमें पीने योग्य है, कितना खारा है, कितना लवणीय है, ये सब कुछ इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। आप आराम से पढ़ लेंगे। बस आपको क्या पढ़ना है मैं इस वीडियो में यही बता रहा हूँ, फालतू चीज मैंने ऐसा नहीं कि कुछ अपने नोट्स से आपको पढ़ाया, कुछ नहीं पढ़ाया, बस ये कह रहे हैं कि आपको पढ़ के क्या जाना है, समझ के क्या जाना है, ताकि पेपर में आपको मिल जाए थ्योरिकल में, ठीक है। बना के लिखना है ये तो पक्का पता है, ठीक है। प्रदूषण क्या है, गंगा का प्रदूषण आज की भीषण समस्या, देख लो आप कितनी समस्या है, ठीक है। इसको रोकने के लिए क्या क्या विधियाँ अपनाई जानी चाहिए, एक लेख लिखिए। लेख मतलब उसके बारे में आप क्या कह सकते हैं, खुद ही कहिए। इसने कहा ना एक लेख लिखिए, तो आपको बना के लिखना, अपनी अपने विचारों को व्यक्त करना है कि आप कैसे गंगा की सफाई के बारे में उसकी गतिविधियों को अपनाएँ ताकि लोग जागरूक हों। वो आपको बना के लिखना तो आप लिख देंगे, ठीक है। एक बार पढ़ लीजिए, नहीं लिखना आता लिखना आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है। नेक्स्ट देखिए, इसमें आपको पढ़ना है ये वाला क्वेश्चन, बर वन संपदा हमारे लिए महत्वपूर्ण है, इसका संरक्षण कैसे किया जा सके, एक लेख लिखिए। फिर वही बात, एक लेख लिखिए, या अथवा में एक संसाधन के रूप में वन का क्या महत्व है। आप समझ सकते हैं कि वन से क्या बन रहा है आज, तो वन से आप देख सकते हो हमारा फर्नीचर, ठीक है, बड़े हमारे घरों के किवाड़ या बहुत सारी चीजें जो अनगिनत हैं आपके घर में भी हैं, तो आपको पता है क्या बनना है, तो आप उसके बारे में बहुत अच्छे से लिख सकते हैं कि वन कितने महत्वपूर्ण है हमारे जीवन में, ठीक है। तो आप वन के बारे में लिखेंगे, लेख मांग रहा है आपको बना के लिखना है कि वन से हम क्या बना सकते हैं, वन क्यों जरूरी है हमारे लिए, ठीक है। ऑक्सीजन मिलती है हमें, अच्छा वातावरण, अच्छी हवाएँ, अच्छा बहुत कुछ मिलता है, ठीक है, वन से। तो आप उसके बारे में बना बना के लिख देंगे जी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या पढ़ना है, नेक्स्ट कुछ नहीं पढ़ना, बस यही आपका खत्म हो जाता है यहाँ पर ही, ठीक है। वन आप पढ़ के जाइए, वेरी इंपॉर्टेंट है, मुझे पता है ये ज्यादातर तक पूछा जाता है, ठीक है।
एक क्वेश्चन और है, शायद वो छूट गया मेरे से, जनसंख्या नियंत्रण या जनसंख्या विस्फोट पर निबंध लिखिए या उस पर एक लेख लिखिए, ऐसे क्वेश्चन आता है। क्या आता है? जनसंख्या विस्फोट या जनसंख्या वृद्धि और निवारण के बारे में आप क्या कह सकते हैं, इस तरीके से क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो वो आप अच्छे से पढ़ लीजिए, एक निबंध के रूप में आप आराम से लिखे जाएँगे। आपको पता है कि जनसंख्या विस्फोट आज हमारे देश में कितना हो गया, कितनी करोड़ जनसंख्या हो गई है, तो आप बना बना के लिख देंगे, आपका क्वेश्चन राइट चला जाएगा। एक दो हेडिंग डाल दीजिए कि जनसंख्या वृद्धि के कारण, कारण क्या है, लोगों का अशिक्षित होना, शिक्षित नहीं है, ठीक है, गर्म जलवायु का होना, ठीक है, इस तरीके से निवारण में डाल दीजिए आप कि लोगों को शिक्षित बनाए, ठीक है, तो आप देश की आबादी होने से रोक सकते हैं। और एक कड़े से कड़ा कानून बनाए, अगर सरकार कड़े से कड़ा कानून बना देगी तो हमारे देश में अगर लागू कर दिया जाएगा तो कोई भी ज्यादा बच्चे नहीं करेगा। अनिवार्य कर दिए जाए दो तो उससे भी जनसंख्या पर नियंत्रण हो सकता है, ठीक है। मैं कहूंगा हो जाएगा, हो सकता नहीं, हो जाएगा अगर ऐसा कर दिया जाए तो, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये लिख के आएंगे, ठीक है, बना बना के लिखना आपको, जनसंख्या वृद्धि पे आप सब जानते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये फिजिक्स के मैंने सारे चैप्टर लगभग कवर कर दीजिए। देखिए बायो के जो चैप्टर हैं उन उसमें से जो मुख्य टॉपिक है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, वो आप पढ़ लेंगे, ठीक है, वो जरूर पढ़ लेंगे क्योंकि बायो का तीन ही चैप्टर हैं, उसमें से क्या उठेगा मैं मुख्य टॉपिक उठाऊंगा, आप वो पढ़ के जाइए, आप आराम से बायो का भी कर आएंगे। और मैं बताऊं इस मॉडल के आपको बहुविकल्प सारे हर चैप्टर के पढ़ने हैं, और जो मोस्टली आपको लगता है ये आ जाएगा वो तो जरूर पढ़ना है, ठीक है। यानी कि ज्यादातर बहुविकल्प है नहीं, हर चैप्टर में दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस हद तक मिलेंगे। अगर एक फायदा हो रहा है बहुविकल्प आपको याद करने का, बहुविकल्प आप याद करते हैं आपको अति लघु में वही मिल जाएंगे। क्या होगा, अति लघु में वही मिल जाएंगे, तो अति लघु भी हो गए, बहुविकल्प भी हो गए, कितना आसान बात। और आप लॉन्ग करते हैं तो लॉन्ग में तो आपको पता ही है कि अति, बहुविकल्प और लघु प्रश्न ये सब आ जाते हैं, ठीक है। तो आप अच्छे से पढ़ के जाइए, आप चाहे आपको याद ना हो ज्यादा, लेकिन पढ़ के जाइए, क्योंकि पेपर में बैठकर सब कुछ याद आ जाता है कि कौन सा कौन सा क्वेश्चन कैसे है। और साइंस में आप ऐसा नहीं कर सकते, एक क्वेश्चन का दूसरे में आंसर डाल दिया, दूसरे का तीसरे में, ऐसा बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा, एग्जामिनर आपके नंबर काट लेगा, सारा क्वेश्चन गलत कर देंगे, ठीक है। आपको उसी के आधार पर क्वेश्चन पे लिखना होता है, आपको नंबर मिल जाएंगे। आपको ऐसे नहीं करना किधर का क्वेश्चन किधर कर दिया, ठीक है। क्या करना आपको उसी के आधार पर लिखना होता है, ठीक है। चलिए आज ज्यादा थोड़ा बातें ज्यादा हो गई, ठीक है, तो आपको समझाने के लिए था, ज्यादा कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे बायो के पहले चैप्टर के साथ, या फिर मैं तीनों को भी कवर कर सकता हूँ एक साथ, ठीक है। टाइम कम है हमारे पास क्योंकि हमारा नेक्स्ट कुछ घंटों बाद ही हमारा एग्जाम है, ठीक है। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।